देहरादून सेलाकोई एम्स दिली में इंबीबीएस एंट्रेंस एक्जाम देने के लिए सेलाकोई के माया देवी इंस्टीटीट आफ टेक्नोलोजी में पहुची करीब आधा दर्जन छात्राओं का पेपर छूट गया दूर दराज से पहुचे बच्चे गेत पर ही रोने लगे लेकिन उन्हें इंट्री नहीं दी गई माया देवी इंस्टीट आफ टेक्नोलोजी सेलाकोई रभवार की सुबव गोरक पो लीपी परीक्षा देने पहुचे अंशिका रुची देवी मीनाक्षी सरिता के अनुसार इंबीएस का इंटर एक्जाम देने के लिए माया को लेट होने के कारण इंट्री नहीं दी गई करीवाधा दर्जन छात्राएं रोती बुलकती प्रवंधन तंत से गुहार लगाती रही वेरिफाइट फोटो स्टेट साथ लाई हैं उनके भविश्य के साथ साथ एक साल की मेहनत का सवाल है छात्राओं का कहना है कि किसी ने एक नहीं सुनी यह भी आरोप था कि प्रवेश पत्र में ऐसा उलेक नहीं किया गया कि देर या दो घंटे पहले कॉलेज में पहुचना है अन्ततहुन का पेपर छूट गया उधर माया देवी इंस्टीटीट के आईटी हे राकेश सेमवाल ने बताया कि पेपर होने से देर घंटा पहले इंट्री शुरू कर दी जाती है जो सवा घंटे तक लोज कर दी जाती है उसके बाद अंदर भी 15 मिनिट आप्चा रिकताएं पूरी की जाती है बच्चों की बायोमेट्रिक चेक अप फोटो आधी लिया जाता है उसके बाद एक जांग शुरू होता है कि अधिया जा जांग तो कितना टाइम लेंट किने लेट हूए दो तीन मिनट लेट हूए तो इनने बना कर दे गेट बंद गया दिया तो यह की चीज़ के आज देने आए तो तुम कहां से बिलों करते हो हम उत्राखंट कोड़ दो आरसा है कोड़ दोर से हैं जैसे बच्चों बभी से कराब हो रहा है एक साल के अंदर बढ़ा गुड़ ओफ लक के बात हैं जब से एक साल असे नंबर हजार रुपया पोचिंग करने के लिए लिए वे मतलमें तो जब भूस हो गया वुसारा जी जी पैसा परबाद इसको खाई है माय टुम्हाट मैं नुक के लिए कोई केंद रहे हैं माय आक ब गळूद है अगर झाल झाल